असलाम उलेकुम दोस्तों आप सबने बहुत सी मुवीज में हीरोस को मुख्लिफ स्टंट्स और फाइटिंग करते देखा होगा अफकोर्स वो सब ड्रामा होता है लेकिन आज की स्टूडियो में मैं आपको दुनिया के जिन ताकतवर लोगों के बारे में बताने चाह रहा हूँ इनसे कोई पंगा नहीं लेना चाहेगा तो शुरू करते हैं अपना काउंटाओ नमबर 8 इंगन यू दूस्तो आपने बहुत सी मूविस में हिरोस को कराटे स्टंड करते देखा होगा लेकिन आपने ऐसा मार्शलाट एक्सपर्ट शायद फिक्शन मूविस में भी नहीं देखा होगा इंगन यू एक कोरियन फाइटर है आप बिलीव नहीं करेंगे कि ये 5 साल की उमर से ही मार्शलाट की प्रैक्टिस करना शुरू हो गयते इनको किक गन के नाम से भी जाना जाता है आप वीडियो में देख सकते हैं कि ये कितने टैलेंटेट है नॉर्मली इनको देखने से कोई अंदाजा भी नहीं लगा सकता कि ये मार्शलाट एक्सपर्ट है लेकिन आप अंदाजा लगा सकते हैं कि अगर कोई इन से उलच किया तो ये इसका क्या हाल करेंगे दूंगर सेवन गीगा उगुरू दूंगर को लोग ब्लैक पैंथर, निंजा, डेड़पूल और मुक्तरिफ सूपर हिरोस का उस्ताद मानते हैं ये दुनिया के सबसे बहतरीन रियल लाइफ फाइटर्स में से एक है इनकी स्किल्स रियली इनक्रेडिवल है ये बहुत ही तेज, ताकतवर और मार्शलार्ट के महरत रेंज शक्स है जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं कि इनकी स्पीड कितनी कमाल की है इनसे तो कोई बॉडी मेल्टर भी पंगा लेना नहीं चाहेगा गुरू बच्पन से ही फॉइटिंग प्रैक्टिस कर रहे है आप बलीव नहीं करेंगे कि ये चार साल की उमर से ही फॉइटर बनना स्टार्ट हो गए थे इनका फॉइटिंग स्टाइल किसी एक्शन मुवी के हीरो से भी ज्यादा कूल है अगर कोई भी इनसे लड़ाई करने की कोशिश करेगा तो ये इस स्पीड से फॉइट करेंगे कि उसे समझ नहीं आएगा कि मेरे साथ हुआ क्या है गीगा उगुरू की स्किल्स रियली अमेजिंग है दोस्तो एड़वर्ड एक यूएस मिलिटरी आफिसर है आप इनकी ट्रेनिंग और स्टर्ट को देकर अंदाजा लगा सकते हैं कि ये कितने टैलेंटेट और स्ट्रॉंग है इनकी ये हार ट्रेनिंग और जोश देकर आर्मी ने इने स्टाफ सार्जेंट की कोस्ट दे दी इसके लाबा ये पिटबर्ग पुलिस में भी सर्फ कर चुके है एड़वर्ड से तो कोई भी मुझरम पंगा नहीं लेना चाहेगा इनकी वीडियोस को देखकर अंदाजा लगाया जा सकता है कि अगर किसी ने इनसे मुकाबला करने की कोशिश की तो इसका क्या हाल होगा इनकी दो ट्यूड डाटर्स है और ये प्रैक्टिकली एक सूपर हीरो है कोई भी मुझरम इनकी मुझरम इनकी मुझरम करने की सोचेगा भी नहीं पिट पर के लोग इन्हें दुनिया का सबसे ताकतवर द्रेन आफिसर समझते हैं और वहां अल्मस्ट हर को ही इनका फैन है नंबर फाइफ आमिर खान दोस्तों आमिर खान को तो आप जाते होंगे ये एक मशूर पाकिस्तानी बॉकसर है ये एक फॉर्मर यूनिफाइड वेल्डर वेट वर्ल्ड चैंपियन है इसके लावा आमिर खान दुनिया के सबसे ताकतवर तरीन लोगों में से एक है इन्होंने इतने सदा मैडल्स और एजास हासल किये हैं कि इन्हें मैचन कर पाना भी मुश्किल है इन्होंने आज तक 39 बॉकसिंग फाइट्स की हैं जिन में से 34 मैचेस में इन्होंने फाइटर्स के बुरे हाल किये और इन्हें हरा दिया किंग खान से कोई आम शक्स तो दूर प्रोफेशनल फाइटर्स में डरते हैं और इनसे दूर ही रहना पसंद करते हैं नमर फूर शी यान मिंग दूसर दुनिया की खतरनाग फाइटर्स की बात हो रही हो और मार्शल आर्ट एक्सपर्ट मॉंग का नाम ना आए ऐसा कैसे हो सकता है शी यान अपने पेरेंट के साथ में बच्चे थे और वो इन्हें शैलन टेंपल पर ले आए थे वहाँ ये दुनिया के सबसे यंग मॉंग बने इन्होंने बच्पन से ही मार्शल आर्ट की ट्रेनिंग शुरू कर दी थी 1992 में इन्होंने बहुत से मार्शल आर्ट कंपेटिशन जीते इनको अमेरिकन कॉंग फू एस्यूसियेशन ने इन्वाइट किया ताकि ये वहाँ पर मार्शल आर्ट सिका सके शीयान अमेरिका आ गए और फिर कभी चाइना वापस नहीं गए इन्होंने बहुत सी हॉलिवूड सेलेबरेटिस को भी ट्रेनिंग दी है इन में इतनी ताकत है कि इवन नैशनल जिग्राफिक ने भी इन पर डॉकुमेंटरी बनाई है यकिनत इस कॉंग फू किंग से कुई मुकाबला नहीं करना चाहेगा नमबर थ्री विटो पिरबजारी दूस्तो विटो एक जर्मन फिटनेस ब्लॉगर है इनका कद 6 शार या 5 फुट है और इनके आईरन मसल्स को देख कर तो कोई भी गबरा आ जाएगा ये एक प्रोफेशनल बॉडी बिल्डर है और इनकी लुक टैशिंग है इसके लावा ये एक फेमस एक्टर भी है विटो के इन्स्टाग्राम पर एक लाग से सदा फॉलवर्स है ये इन्स्टाग्राम पर अपनी वर्काउट विडियोस पोस्ट करते है ताके लोग फिटनेस के लिए मोटिवेट हो सके इसके लावा इनका एचिटूड ऐसा है कि इनकी बाड़ी और फेस को देखकर कोई इनसे आर्ग्यो भी नहीं करना चाहेगा नमबर डू जेडी एंडरेसन दोस्तों जेडी से स्यदा ताकत शायद किसी में होगी ये अपने हाथों से बेसमाल बैड तोड़ देते है और एक फ्राइपैन को हाथ से बैड़ कर देते है इन्होंने छे गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाए है इंटरनेट यूजर्स यन्हे आइसमैन कहते है असल में जेडी ठिक आइस को सर से टुक्ड़े टुक्ड़े कर देते है बर्फ के ब्लॉक को तो हैमर से भी तोड़ना मुश्किल होता है लेकिन जेडी के लिए ये बच्चों का खेल है अगर कोई शक्स इन से लड़ पड़े तो ये इसका क्या हाल कर सकते है नमबर वन जान काल दोस्तो किसी भी फाइटर को देखकर इनसान नॉर्मली इससे ढरता है कि कहीं ये लड़ाई करके इसकी हड़िया ही न तोड़ दे लेकिन जान काल एक बहुती इंटर्टेनिंग फाइटर और बॉड़ी बिल्डर है ये दुनिया के सबसे फ़नी बॉड़ी बिल्डर है और अपनी अन्यूजवल वेट लिफ्टिंग और प्रैक्टिस की वज़ा से पूरी दुनिया में फेमस है लेकिन इसका जरब भी मतलब नहीं है कि कोई भी आकर इनसे पंगा ले लेगा जॉन एक्स्ट्रेमली स्ट्रॉंग है और ये मिंटों में किसे की भी हडिया तोड़ देंगे इवन ये कई वीडियोस में आके अंदर दिल ट्रेनिंग करते हुए नज़ा आते है लेकिन बारहाल ये बहुती फ़नी मिज़ाश रखते है